बदाईू में दो मासूम बच्चों की हत्या का सच क्या है ये अभी तक किसी को पता नहीं चल सका है और हत्या की गुथी और भी ज्यादा उलज गई है इसे उलजाने का काम खुद SSP के बयान ने किया है इस पूरे मामले को लेकर अपडेट क्या है यही मैं आपको इस वीडि इन इंडिया के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर कर लें देखे बीते मंगलवार को बदाईू में दो मासूम बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई चाकूं से गोद कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया इसके बाद पुल पिरी से आखरकार जावेद की गिरफतारी हो गई इसके बाद पुलिस की तरफ से एक प्रेस कॉंफरेंस किया गया प्रेस कॉंफरेंस में पुलिस ने आरोपी साजिद जिसे एंकाउंटर में मार गिराय गया था उसे लेकर कुछ दावे किये और ये दावा जावेद के बय में हो गई लेकिन जो मूल सवाल था जिसका जवाब परिवार भी जानना चाहता है जिसका जवाब हम भी जानना चाहते हैं उस सवाल का जवाब नहीं मिल पाया ऐसा लगा कि मानों प्रेस קांफरेंस करके घटना का खुलासा करके बस खानपूर्थी कर दी गई लेकिन असल वज़े क्या थी इस मॉडर की दो मासूम बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या करने की वज़े क्या थी आपसे रंजिश वज़े थी कोई और वज़े थी वज़े क्या थी जो परिवार भी जानना चाता है उसके बारे में कोई भी खुलासा नहीं किया गया अब पुलिस की तरफ से जो दावा किया गया है उसमें एक दरगाह का जिक्र किया पुलिस ने और ये बताय कि जो साज़ेद था वह बच्चपन से ही उस दरगाह पर जाये करता था जिसकी बहुत मान्यता थी और वहाँ पर उसका इलाज चल रहा था कई सालों से उसका इलाज च से मिलता था बात्चीत करता था दोनों भाइं पर काम किया करते थे और कभी किसी की कोई नोग जोक नहीं हुई और यही जोसे बड़ा सवाल है कि आखिर वस दिन ऐसा क्या हुआ कि उसने उन दो बच्चों की हत्या कर दी ना कोई जघड़ा दो max बच्चों का खर कुसूर यही सवाल अभी भी यह ऐसा प्रश्ण बना हुआ है जिसका जवाब नहीं मिल पा रहा जब वो उस इलाके में बीते कई महीनों से बीते कई सालों से दुकान चला रहा था अपनी वो सलून का काम वो करता था वहां कभी किसी के साथ उसकी कोई लडाई नहीं हुई कोई नोग जोक नहीं हुई तो आखिर अचानक से यह गुसाल प्रविर्ती की बात कहां से आई जब कि परिवार वालों कभी यही कहना है कि वो शांत स्वभाव का था कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं और दूसरा बड़ा सवाल जिसका खुलासा पुलिस अभी तक नहीं कर पाई है जिसके पुलिस ने कहा कि उसके पास से तमंचा मिला है साजिद ने पुलिस के उपर गोलियां चलाई तमंचा बरामद हुआ और तभी उसका एंकाउंटर किया गया है यही दलील पुलिस की तरफ से दी गई है लेकिन जब हत्या उसने चाकू से की तो तमंचा उसके पास कहां से आ कि परिवार वाले लगातार यही मांग कर रहे हैं कि हमें पुलिस से हमें सरकार से किसी और तरह की मदद नहीं चाहिए हम सिर्फ यह जानना चाहते हैं कि आखर हमारे बच्चों का कुसूर क्या था हमारा कुसूर क्या था कि उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया निर्मम तर के जवाब पुलिस दे पाएगी क्या सटी किसका जवाब मिल पाएगा कि आखिर उन बच्चों की हत्या के पीछे मकसद क्या था क्या इसका जवाब कभी सामने आ पाएगा यही बड़ा सवाल इस वक्त बना हुआ है आपको यह वीडियो कैसा लगा और इस पूरी घटना को ल झाल झाल